तो आज के नए व्लॉग में आज देख रहे हैं हम तैयार हो गए, होटल से निकल चुके हैं ना, अपने काम जा रहे हैं।
ऑफिस के काम की तरफ जा रहे हैं,
वहाँ पे गाइस हम अपने डेस्टिनेशन पे पहुँच गए हैं, जो हमारा लोकेशन है, जहाँ हमारा फंक्शन है ऑफिस का। ये देखिए गाइस कुछ अंदर का नज़ारा, और ये हमारा मोटा खाना। अंगी को बहुत ज़ोर से भूख लगी है और उसको मेरी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। पूरा दिन उसने मेरे बिना काटा और मैंने उसके बिना। टाइम इतना लग रहा आपको है? कहाँ मेरा पुत्र? ये लो आपका बड़ा पुत्र। मेरा बेटा आठ घंटे निकाल लिए मेरे बेटे के बिना, है ना। गाइस हमने आपसे अपना रूम तो शेयर ही नहीं किया कि हमारा रूम कैसा है, तो मैंने सोचा आपको थोड़ा सा रूम टूर दे देती हूँ। सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो मुंबई में हमारा सेकंड डे है, और सेकंड डे नहीं वैसे बोल सकते, हाँ सेकंड डे ही है, कल तो इवनिंग थी। तो आज के नए व्लॉग में आज देख रहे हैं हम तैयार हो गए, होटल से निकल चुके हैं ना, अपने काम जा रहे हैं।
ऑफिस के काम की तरफ जा रहे हैं।
वहाँ पे हमें पूरा दिन लग जाएगा और उसके बाद जब हम शाम को फ्री होंगे, बीच में हस्बैंड ना होंगे वो करेंगे, मौका मिलेगा शूट करेंगे, बीच में हम मैं करूँगी, मतलब छोटे छोटे क्लिप जितना भी हमें पॉसिबल होगा उतना हम शूट करेंगे। बाकी बने रहिए day with Rahsim के साथ और एक्साइटमेंट के साथ देखते रहिए व्लॉग। मिलते हैं थोड़ी देर में। तो गाइज़ हम अपने डेस्टिनेशन पे पहुंच गए हैं, जो हमारा लोकेशन है, जहां हमारा फंक्शन है ऑफिस का और इवेंट है। तो ऐसा है कुछ लोकेशन, देखो देख के आप लोगों को आइडिया तो हो ही गया होगा। सो, बने रहिए और अपडेट लेते रहिए, है ना पतिदेव।
हाँ जी।
और ये हमारा शुभू, हम इसको ऐसे उठा के लाए, अब इसको रेडी करेंगे, कपड़े वगैरह पहनाते हैं। और मैंने अभी बाल भी सेट नहीं किए, तो ये देखिए डब्ल्यू डब्ल्यू एफ।
तो ये जो फिटनेस इवेंट हो रहा है यहाँ पे, जहाँ पे बहुत सारे रेसलर्स आ रहे हैं। तो रिसेंटली क्या हुआ, इस प्यारे बच्चे को इस प्यारे बच्चे को मना कर दिया कि ये प्यारा बच्चा अंदर नहीं आ सकता रेसलरों के बीच में, क्योंकि अंदर बहुत सारी मार धाड़ है। तो इसीलिए मैं और शुभू अभी घर जा रहे हैं, वापस होटल जा रहे हैं मैं और शुभू अभी। ये देख लो, ये सारे रेसलर्स यहाँ पे आएंगे और I guess Sonu Sood भी आएंगे यहाँ पे।
तो गाइस शुभू के पापा को जाना पड़ा और मैं एंटर हो चुकी हूँ exhibition में। ये देखिए गाइस कुछ अंदर का नज़ारा, और ये हमारा मोटा खाना है।
कैमरामैन फोकस के साथ ये हमारे सर, इसमें होगी डब्ल्यू डब्ल्यू एफ। तो अभी हल्का सा मील हो रहा हमारा कॉफी के साथ। आ, आ, खाना खत्म, खाना खत्म, पैसा हजम। तो ये देखिए यहाँ का सेट स्टेज बहुत प्यारा है। ए तो हम यहाँ से जा रहे थे और देख रहे थे कोई हमारे साथ में। मोटो साइड हो जाओ, रुक जा, चलो। तो गाइज मैं अभी अभी फ्री हुई हूँ, बहुत रात हो गई है और पूरा दिन मैं शूट नहीं कर पाई क्योंकि मेरा शेड्यूल बहुत ज़्यादा बिजी था। और अभी मैं जस्ट ऑटो में बैठी हूँ और होटल जा रही हूँ। क्यों? क्योंकि अभी मुझे और लेट होता, बट मैं ऑटो में इसलिए कर रही हूँ, टैक्सी करने का टाइम नहीं है और ट्रैफिक भी बहुत ज़्यादा है। मुंबई का ट्रैफिक आप लोगों को पता ही है। शुभांगी को बहुत ज़ोर से भूख लगी है और उसको मेरी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। पूरा दिन उसने मेरे बिना काटा और मैंने उसके बिना, सिर्फ ये मेरा दिल जानता है और मैं जानती हूँ कि मैंने कैसे बिताया उसके बिना। और बस मिलती हूँ उससे जाके, मतलब बहुत जल्दी है कि मैं बहुत जितनी जल्दी हो सके उससे मिलूँ। यहाँ से अराउंड नाइन टेन किलोमीटर है और डिपेंड करता है ट्रैफिक कैसा है, उतनी जल्दी मैं पहुँचूँगी। तो मिलती हूँ उससे, फिर आपको दिखाती हूँ। एक माँ के लिए क्या होता है, आज मेरे को ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा फील हो रहा है। बहुत जाम लगा और मेरा दिल तड़प रहा है, कब पहुंचूंगी मैं अपने बच्चे के पास। कृष्णा प्लीज़ ट्रैफिक कम कर दो। तो गाइज मैं होटल पहुंच गई हूँ और अब शुभू से मिलना है, बेसब्री से इंतज़ार, मतलब मेरा मुझसे इंतज़ार नहीं हो रहा। अब लिफ्ट का आने का वेट कर रही हूँ, बहुत लग रहा है कि बस मिल लूँ। शुभू से मिलने का बस समय आ गया। पूरे दिन की थकावट के बाद अब मैं मिलूंगी अपनी जान से, मेरी जिगर से। उसके लिए पैक करा है मैंने बड़ा पाव, वो तो नहीं खाएगी मम्मा और उसके पापा थोड़ा खाएंगे। और शुभू की तबीयत भी ठीक नहीं है, बस बहुत सारी पप्पियाँ लेने वाली हूँ, पता नहीं शूट कर पाऊंगी या नहीं कर पाऊंगी, पर उससे मिलने के लिए मैं बेताब हूँ। मेरा बच्चा, मेरा लाल पीला आ गई मम्मा।
भागो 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 भागो। शुभू टाइम इतना लग रहा आपको है? कहाँ मेरा पुत्र? ये लो आपका बड़ा हाय मेरा बेटा, पकड़ो इसको प्लीज जल्दी।
वो देखो वो देखो वो देखो देख देख अम्मा को देख देख नीचे गिर जाएगा।
अरे आप पकड़ते भी नहीं हो। मेरा बेटा, मेरा बेटा। तो इसके बिना आठ घंटे निकाल लिए मेरे बेटे के बिना, है ना पुत। ओए आ, बहुत जोर से बजा। I am sorry mamma, sorry, माफ कर दो। थप्पड़ पड़ रहे हैं मुझे। नहीं पुत्तू बोल रही आप जाओगे, मारूंगी आपको। <laughs> ये क्या हो रहा है, ये क्या कर रहा है? ये इसका प्यार करने का तरीका है। आ, मम्मा के साथ टाइम स्पेंड करो। तो को तो को प्यारी हाँ तो को गाइस हमने आपसे अपना रूम तो शेयर ही नहीं किया कि हमारा रूम कैसा है, तो मैंने सोचा आपको थोड़ा सा रूम टूर दे देती हूँ। तो ये रूम का सबसे पहले बेड मैं दिखा रही हूँ। बेड इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि बेड ही जो है जो थोड़ा ठीक दिख रहा है, रूम थोड़ा मैसी है। रीज़न है हमारे शुभू जी और शुभू के पापा जी <laughs> ठीक है। उसके बाद हमारा वो छोटा सा लैंडलाइन, ए सी एज यूजुअल, हमारा लैपटॉप एरिया, चार्जिंग का पॉइंट, ये अच्छा सा एक पेंटिंग है। और ये हमारा टीवी, टीवी के साथ ये हल्का सा टेबल जहां हमने खाना खा के थोड़ी देर पहले डिनर किया। और ये मेरा दूध का ग्लास, पानी की बोतल्स दिख रही हैं आपको, सामान जो हमने मैसी किया थोड़ा सा, ये शूज़ चप्पल हमारे। और कमरा के निकलते हुए बेडरूम के साथ ही यहाँ पे छोटा सा टेबल, दो चेयरें थी जहाँ पे हमने कपड़े फैला दिए हैं, सॉरी। ये टेबल बहुत प्यारा है, साथ में मिरर <laughs> मिरर और मैं घर के कपड़ों में। उसके बाद ये जो लुक है ना, सबसे अच्छा लुक ये लगा मुझे, यहाँ से जो आपको दिखेगा इन the Mumbai. तो ये बालकनी छोटी सी बहुत प्यारी सी, बट ये यहाँ से अच्छा व्यू दिखता है। और ये कर्टन्स है। और ये यहाँ पे हमारा छोटा सा कबर्ड जहाँ पे हमने सामान रखे हैं, और एक नीचे भी खाली रखा है हमने, इतना सामान तो था नहीं। साथ में हमारा ये बाथरूम सबसे मेन एंड इम्पॉर्टेंट, जिसमें हमने यहाँ पे यहाँ पे भी नहीं छोड़ा है, ये मेरे सामान है। तो ये हाल है कुछ, देखिए। ठीक है, बाथरूम भी अच्छा है।
तो गाइज ऑफिस की तरफ से ये रूम मिला है हमें, और होटल भी अच्छा है, रूम भी अच्छा है, नो डाउट। अब मुंबई जैसे शहर में ये मिल गया, बहुत बड़ी बात है, है ना। तो हम खुश हैं और सच में हैप्पी हैं। और शुभू सो रही है अभी। तो आपको कैसा लगा रूम?
ठीक है, बढ़िया, फर्स्ट क्लास।
First class. सच में मुझे भी अच्छा लगा। मेन पता क्या होता है रूम में, एक तो मुझे बेड और वॉशरूम वो ठीक चाहिए थी, वो ठीक है।
और इनकी सर्विस भी काफ़ी अच्छी है, टाइम से आके क्लीन करते हैं, बेडशीट वगैरह चेंज करते हैं।
हाँ, सर्विस सर्विस ए वन है, मतलब कुछ भी आप बोलो, ऐसा नहीं कोई आधा घंटा लगा रहा है, एक घंटा लगा रहा है, नहीं, they are मतलब सो हेल्पफुल और दस पाँच मिनट में सर्विस दे रहे हैं। वो मुझे बहुत अच्छी चीज़ लगी। और एक चीज़ है गाइस, पता है क्या, मुंबई में ना गर्मी बहुत है, ठीक है, और ना हमारा वेदर चेंज हुआ और सुबह की तभी तबीयत खराब सी हो रही है ना वेदर की वजह से, और हमारी भी हो रही है। सो गाइज़ हमने डिनर कर लिया है और बहुत शेड्यूल हेक्टिक वाला रहा और थक गए ज़्यादा, अभी शूट करने की हिम्मत भी नहीं हुई। शुभू की तबीयत भी कुछ ठीक नहीं लग रही है क्योंकि मैं आई इसके साथ खेली और इसको प्यार किया, इसने कुछ भी नहीं खाया, सिर्फ मेरा दूध पिया और दिन में इसने उल्टी भी की, तो इसकी तबीयत ठीक नहीं है। और बस हमने भी खाना आया था खाया, वो भी शूट नहीं कर पाए। अब हम सोने की तैयारी, शुभू को बहुत मुश्किल से सुलाया है, वो सो गई है। अब हम भी सोने की तैयारी कर रहे हैं, सुबह फिर जल्दी उठना है, कुछ काम है वो करवाना है, फिर फिर से डेली रूटीन वही है ना। अभी दो दिन काम पे जाना है, अभी दो दिन ही और ये शेड्यूल चलेगा।
काम पे जाना है।
तो आज का व्लॉग इतना ही शॉर्ट टर्म में मैं बोलूँगी क्योंकि ज़्यादा मैं शूट नहीं कर पाई, काम से गई थी, बिजी थी, जितना हो सका मैंने उतना शेयर किया, बहुत अच्छा लगा, ठीक है, इवेंट जो था। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए और मुंबई वासियों आप भी हमारा व्लॉग देखो, है ना, अच्छा लग रहा है मुंबई में आके। Bye guys, thanks for watching, bye bye कर दो, बाय, good night.
Good night everyone.